Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, एक और न्यू reading के साथ मैं आ गई हूँ। कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सभी अच्छे हैं, खुश हैं और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो अभी जो reading करने वाली हूँ आप सभी लोगों के लिए, जानेंगे यूनिवर्स की प्लानिंग आपके लिए आगे के लिए क्या है, ठीक है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको मैं यहाँ पर कवर करूँगी। तीन, अ, चार से पाँच दिन का ये प्रेडिक्शन है आपके लिए। इसमें देखेंगे यूनिवर्स आपके लिए क्या स्ट्रेटेजी प्लानिंग बना रहे हैं, जो आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है। ये reading आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि आने वाले दिन में क्या अच्छी बातें या क्या ऐसा चीज़ें होने वाली है, किन चीज़ों को लेकर आपको अलर्ट रहने की ज़रूरत है, आपको ये चीज़ें समझ में आ जाती है और आप आने वाले टाइम के लिए प्रिपेयर हो जाते हो, ठीक है। इसीलिए इस reading को देखना आप लोगों के लिए ज़रूरी है। तो अब reading को स्टार्ट करते हैं बिना देर करे और देख लेते हैं आप लोगों के लिए क्या आने वाला है। शुरू करने से पहले लेकिन फिर भी मैं आप सभी को बता दूं कि ये जनरल प्रेडिक्शन है, तो हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो। So please keep an open mind. और ये reading timeless है, जब भी आप यहाँ तक पहुँच रहे हैं आप आराम से देखो, हो सकता है कि आपकी हेल्प हो जाए। और अगर आपको अपने लिए personal reading book कराना है तो उसका भी Option है। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेरा Instagram आईडी का लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर जाकर आप मेरे को डीएम कर सकते हैं कि आपने reading book कराना है। प्राइजेस और डिटेल सब कुछ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है। चलिए अब स्टार्ट करते हैं। Ace of Wands, wow, Ace of Swords. ये दोनों एसेस पहले भी आए हैं reading में, अभी कुछ दिन पहले जो मैंने की है। फोर ऑफ पेंटिकल्स, मुझे क्यों ऐसा लग रहा है कि सेम कार्ड्स आ रहे हैं, because ये कार्ड भी मैंने इन दोनों के साथ ये कार्ड भी देखा था। Okay, Queen of Swords, Five of Cups. Cards repeat हो रहे हैं, हो सकता है क्योंकि हर दिन एनर्जी बदल जाए, इसका बिल्कुल, अ, हंड्रेड परसेंट चांसेस नहीं होते हैं। कुछ दिन तक कुछ एनर्जी चलेगी आपकी, ठीक है, लेकिन मैसेजेस डिफरेंट हैं। Wow, we have three aces, यानी कि we have triple one angel number here. Seven of Pentacles, Nine of Wands and we have Emperor. Okay, देखो यूनिवर्स चाहते हैं कि सच में आप एक एम्प्रेस, सॉरी चलो एम्प्रेस निकल गया मुंह से तो एम्प्रेस भी हो सकता है, बट यूनिवर्स चाहते हैं कि आप एक एम्परर बने अपनी लाइफ में। अब ये, अब मैं आपको बताती हूँ, आप बहुत सारे इमोशंस से डील कर रहे हो। लाइक फाइव ऑफ कप्स की एनर्जी यहाँ है, नाइन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी यहाँ है, as well as seven of pentacles की एनर्जी है। तो ये तीनों एनर्जी बता रही है कि आप कितना इमोशनल लॉस में हो अभी।
लाइक like, वेट कर रहे हो, पेशेंस रखने में थोड़ी दिक्कत आ रही है, आपको लगता है कि चीज़ें जल्दी जल्दी सारे कंक्लूजन सारे आउटकम्स आपको पता चल जाएं। बहुत अकेला फील कर रहे हो, बहुत ज़्यादा इमोशनल विड्रॉल में हो, नेगेटिव थॉट्स आ रहे हैं आपको, ऐसा मैं यहाँ पर देख पा रही हूँ। तो डिवाइन यूनिवर्स चाहते हैं कि सबसे पहले तो इन्हीं तीनों चीज़ों पर आप काम कर लो अच्छे से और एक एम्परर बन जाओ, क्योंकि एक एम्परर अपनी लाइफ के मालिक होते हैं, ठीक है। इनको किसी के एक्शन पर या कोई क्या आपके लिए कह रहा है, क्या स्टेटमेंट बोल रहा है, इनको फ़र्क नहीं पड़ता, बिकॉज इनको अपनी खुद की वर्थ पता होती है, इनको अपने आप की केयर करना बहुत अच्छे से आता है, ये इनका बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग माइंडसेट होता है, ठीक है। और इनको जो इन्होंने डिसाइड कर लिया वो चीज़ें करते ही करते हैं। तो इसीलिए ना एक एम्परर की तरह बनो। अकेलापन आपको, अकेलापन एम्परर को कभी डिस्टर्ब नहीं करता। एम्परर को पता है कि इसने ये एक्शन लिया है तो उसमें इतने टाइम में इसको रिजल्ट मिलेगा, तो इतने इतने अच्छे तरीके से इनका क्राउन चाक्रा बैलेंस्ड होता है। और इमोशनल विड्रॉल में ये जल्दी से नहीं आते हैं, बिकॉज इनको इनकी वर्थ, इनको इनके लाइफ के प्रिंसिपल्स पर काफ़ी ज़्यादा भरोसा होता है, ट्रस्ट होता है, ठीक है। तो सबसे पहले तो आप इन तीन चीज़ों पर काम कर लो। ये तीन चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर ये इन तीन चीज़ों पर देखो, मैं ये देख पा रही हूँ तो आप में से बहुत सारे लोग मेरे साथ काफ़ी टाइम से हैं, रीडिंग्स को देख रहे हैं, तो मैं ये नहीं बोलूँगी कि आप वीक हैं, ठीक है, या आपसे सिचुएशन हैंडल नहीं होती है, लेकिन यूनिवर्स हर वक्त आप जो यूनिवर्स से मांग रहे हो ना, सपोज दैट आप बहुत अच्छी कोई जॉब मांग रहे हो या एक बहुत ट्रस्ट कनेक्शन मांग रहे हो, तो यूनिवर्स आपके सामने इससे रिलेटेड सारे के सारे टास्क आपके सामने रखेंगे। अब आपके एनर्जी का लेवल क्या है, आप कौन सी यू नो कौन सी फ्रिक्वेंसी जोन में हो आप, यूनिवर्स वो देखकर आपको आप आपके लिए क्या चैलेंजेस वो बनाएंगे या क्या स्ट्रेटेजी बनाएंगे वो आपके सामने रख देंगे। तो अभी जिस भी लेवल में हो ये तीन चीज़ें निकल कर आ रही है, इन पर आप काम करना शुरू कर दो, क्योंकि कोई भी चीज़ आपको फ्री में नहीं मिल सकती। अच्छा जॉब चाहिए तो उतना अच्छा एक्सपीरियंस भी तो होना चाहिए ना, ठीक है ना। सिर्फ बुकिश नॉलेज ही सब कुछ नहीं होती, हमारी खुद का एक स्पिरिचुअलिटी लेवल, हमारे खुद का हम कैसे चीज़ों को देख रहे हैं, एनालाइज कर रहे हैं, ये चीज़ें भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है। तो आपका सेल्फ ग्रोथ बहुत इंपॉर्टेंट है किसी भी एक हायर लेवल में जाकर वहाँ पर काम करने के लिए, ठीक है। तो दैट इज़ वाई यूनिवर्स आपके सामने ऐसी कंडीशंस रखते हैं जहाँ पर आप डील कर कर ईजिली उन कॉन्सेप्ट को सीख कर एक्सपीरियंस लेकर आप आगे बढ़ जाते हैं। अब आगे जब बढ़ोगे तो ऑब्वियसली हो सकता है सेम चैलेंज आ जाए, लेकिन उनका जो लेवल होगा डिफिकल्टी का वो डिफरेंट हो सकता है।
बहुत आगे बढ़ गए हो गाइस, बहुत मेजर चैलेंजेस फेस कर कर आप आगे आ चुके हो। ये छोटे मोटी चीज़ें हैं। एक एम्परर बनना है आपने, स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी बनना है, तो उसी पर फोकस कीजिए। थोड़ा सा अपने फाइनेंसेस को लेकर अलर्ट हो जाओ। अगर आप डिले करते हो अपने काम में, या फिर आपका, आपको लगता है कि चलो ठीक है अभी इतना कर लेते हैं, दूसरा स्टेप बाद में कर लेंगे, या बहुत ज़्यादा खर्चे कर रहे हो आप, ठीक है, खर्चों पे कंट्रोल नहीं है, या फिर आप अच्छी स्ट्रेटजी नहीं बना रहे हो अपने फाइनेंसेस के लिए, तो yes you need to do that. आपको ये करना पड़ेगा, ठीक है। इसमें इनिशिएटिव लो, अपने फाइनेंसेस को अच्छा, अच्छा एक अच्छा प्रॉपर कंट्रोल आपके पास होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि आपको थोड़ी दिक्कतें आ रही हैं, ठीक है, आपके वर्क एरिया में, आपके फाइनेंसेस में थोड़ी दिक्कत है। लेकिन we have three aces card here, तो ये तीनों एसेस के कार्ड यहाँ पर देखो ट्रिपल वन एंजल नंबर बना रहे हैं, और triple one number it means आपको कुछ क्रिएटिविटी दिखाने की ज़रूरत है, आपको कुछ इनिशिएटिव्स लेने की ज़रूरत है, ठीक है, कुछ क्रिएटिव आइडियाज़, कुछ इनोवेशन, कुछ अपने पर्पस में आप क्या कर सकते हो, क्या नया अप्लाई कर सकते हो। इसका मतलब ये होता है। इसका मतलब ये नहीं होता है हमेशा आप इसको अपनी लव लाइफ से कनेक्ट ना किया करो। ट्रिपल वन का मतलब यही होता है कि अब टाइम आ गया है कि कुछ नया एक्शन हम, हमें लेना है, नए तरीके से हमें सोचना है, नए तरह से हमें स्ट्रेटजीज बनानी है, ठीक है। हालांकि यस, ये क-, ये कार्ड्स आप देखो यहाँ एस ऑफ वॉन्ड्स दिखा रहा है कि यस आपको बहुत, आप पैशनेट हो अपने काम के लिए, आप बहुत ज़्यादा इमोशनल वीक फील कर रहे हो, लेकिन still your heart chakra is balanced, ठीक है, तो आप मैनेज कर लोगे। एस ऑफ सोर्ड्स दिखा रहा है कि कुछ विक्ट्री आप, आपके पास आ सकती है अगर आपने अच्छे से परफॉर्म किया। जैसे कि यहाँ पे ना एट ऑफ, uh, ये पेंटिकल्स का भी कार्ड है, तो हार्ड वर्क तो आपको करना पड़ेगा, ठीक है, हार्ड वर्क करने की ज़रूरत है, तभी जाके ये डिले ख़त्म होगा, ठीक है। जितना काम करते जाओगे उतना ज़्यादा ये जो डिले आ रहा है ये ख़त्म होता जाएगा, और आपका जो, अ, लाइफ को लेके जितने भी तरह के इश्यूज़ हैं वो सारे ख़त्म होते जाएंगे और आप इस विड्रॉल से भी बाहर आ जाओगे, ठीक है। तो ये चीज़ें आ रही हैं आपके यूनिवर्स आपके सामने कुछ इस तरह के चैलेंजेस भेज रहे हैं। अगर मैं थोड़ा सा लव लाइफ के बारे में बताऊं तो एस ऑफ वॉन्ड्स मुझे दिखा रहा है कि कितने पैशनेट हो आप दोनों एक दूसरे के लिए, और दूसरा अगर आप लोग सिंगल हैं बहुत टाइम से तो ये जो एसिस के कार्ड्स हैं ऐसा हो सकता है कि आपकी लाइफ में पार्टनर आ जाए, ठीक है, who knows, कभी भी कुछ भी हो सकता है। तो अगर आप मैनिफेस्ट कर रहे हो तो यस, इससे रिलेटेड अगर मैं आपके लिए आंसर निकालूं तो तीन एसिस के कार्ड्स हैं, तो हो सकता है कि आपकी लाइफ में कोई आ रहा है, कोई अच्छा पर्सन, कोई बेस्ट फ्रेंड, ठीक है। तो ये चीज़ें यहाँ पर हैं। और देख लेते हैं और क्या आपके लिए आने वाला है।
हाँ, सेल्फ वर्थ, अपनी पूरा फोकस अपने सेल्फ वर्थ पर लगा दो। जितना ज़्यादा वर्थी आप फील करोगे उतना ज़्यादा चीज़ों को अट्रैक्ट करना शुरू कर दोगे। आपको अपनी सेल्फ वर्थ पता होनी चाहिए। दैट इज़ वाई ये एम्परर का कार्ड आपके लिए आया था कि आपको एम्परर बनना है। यहाँ पे ये एम्प्टी चेयर है, यहाँ पे एम्परर चेयर पर बैठे हुए हैं और आप इसके बहुत क्लोज हो इस चेयर के ना। तो यूनिवर्स चाहते हैं कि आप इस सीट पर बैठो, अपने वर्थ अपनी क्रिएट करो, अपने लिए एक सॉलिड फाउंडेशन क्रिएट करो। और यूनिवर्स आपको इस चीज़ के लिए प्रिपेयर भी कर रहे हैं और आप भी खुद भी इस चीज़ का वेट कर रहे हो बहुत टाइम से, बट यूनिवर्स आपकी हेल्प कर रहे हैं। एंड मिरेकल, वो आपकी लाइफ में जो भी हेल्प आपको चाहिए होगी टाइम पर भेज देंगे। बिकॉज मिरेकल्स का जो कार्ड है ना, इसका मतलब मैं अगर इसे कनेक्ट करूँ तो ये help is on the way दिखा रहा है, help is on the way, ठीक है। बिकॉज ये मिरेकल्स भी ऐसे ही नहीं आ गए आपकी लाइफ में, ये भी आपने अर्न करे हैं अपने कर्मों के अकॉर्डिंग। एंड वर्काहॉलिक, अगेन ये कार्ड आ गया जो कि इस वाले कार्ड से, एट ऑफ पेंटिकल्स के कार्ड से मैच कर रहा है। तो yes, you need to work a lot. अगर आपको एक प्रॉपर बैलेंस, एक अच्छा आउटपुट चाहिए तो आपको मेहनत तो करनी पड़ेगी। दरवाज़ा खुलेगा गाइस, डोंट वरी, मेहनत तो करनी पड़ेगी आपको। बिना मेहनत के कैसे रिजल्ट मिल जाएगा, कैसे एक अच्छा जॉब या अच्छा बिजनेस स्टेब्लिश कर सकते हैं आप। चलो एक कार्ड आया है, लेट गो। जितनी भी तरह की नेगेटिविटी है, स्ट्रेस है, आप उसको लेट गो कर दो। थोड़ा सा भरोसा रखो, communicate clearly. And finally we have big happy changes, यही आना है आपकी लाइफ में एट द एंड। तो डिवाइन के साथ कम्युनिकेशन क्लियर रखो, ठीक है। आप खुद के साथ अपना कम्युनिकेशन क्लियर रखो, जो आपने खुद के लिए जो डिसाइड किया है उसको पूरे दिन में कंप्लीट कर दो, कुछ भी आने वाले दिन के लिए ना छोड़ो, ठीक है। तो जो आप सोचते हो वो आप टाइम पे करना शुरू कर दो। इस तरह का बैलेंस आपकी लाइफ में आएगा तो चीज़ें अलाइन होती जाएगी और जो टास्क आपको बहुत डिफ़िकल्ट लगते हैं वो इतने डिफ़िकल्ट नहीं लगेंगे, ठीक है। ये आपको करना है। बाकी अभी के लिए बस इतना ही गाइज, बाय, टेक केयर।